हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आज हम सीखने वाले हैं टेंस यानी कि काल। काल का इस्तेमाल कहाँ होता है, किस तरह से हम इसे उपयोग कर सकते हैं और कहीं-कहीं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, यूपीएससी एग्जाम में और कहीं सारी स्पोकन इंग्लिश में भी ये टेंस का इस्तेमाल होता है। फ्रेंड्स, ये टेंस हम अच्छी तरह से सीखेंगे और इजी वे से सीखेंगे ताकि आपको कोई भी डिफिकल्टी ये टेंस में नहीं रहेगी। Friends, let me introduce myself before go ahead. Friends, I am Haresh Vora from Surat, Gujarat. Friends, I have pass BA and MA from Veer Narmad South Gujarat University और 15 सालों से मैं वेदांत ऑनलाइन एजुकेशन नाम की संस्था से जुड़ा हूँ और इसमें कई थाउजेंड्स यानी कि कई सारे स्टूडेंट को ये इंग्लिश का लाभ मैंने दिया है और इस वीडियो के माध्यम से, ये प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपके तक मैं ये लाभ पहुंचाना चाहता हूं। तो फ्रेंड्स, कहीं जाएगा मत, हम सीखते हैं tense. Let's start. Okay friends, इस सीरीज में हम एक टेंस के बारे में डीप में, डिटेल में, पूरी सीरीज में सीखेंगे। फ्रेंड्स, मेनली टेंस कितने टाइप के होते हैं? फ्रेंड्स, टेंस तीन टाइप के होते हैं, यानी कि सिंपल प्रेजेंट टेंस, दूसरा सिंपल पास्ट टेंस और तीसरा सिंपल फ्यूचर टेंस। फ्रेंड्स, ये तीनों काल हमारी रोजिंदी लाइफ में हम इस्तेमाल करते हैं और ये तीनों टेंस के जरिए हम सारी बातें यानी कि जो भी हमारी रूटीन लाइफ में जो भी हिंदी बोलते हैं उसका स्पोकन में जब इंग्लिश में कन्वर्ट करते हैं तब इसका उपयोग बहुत ज़्यादा होता है। फ्रेंड्स, यानी कि एक एग्जाम्पल के जरिए हम समझे तो मैं क्रिकेट खेलता हूँ, मैं क्रिकेट खेलता था और मैं क्रिकेट खेलूंगा, यानी कि खेल रहा हूँ, खेलता था, खेल रहा हूँ, ये प्रेजेंट टेंस हुआ, खेलता था ये पास्ट टेंस हुआ, मैं क्रिकेट खेलूंगा ये फ्यूचर टेंस हुआ। यानी कि जो क्रिकेट खेलने की जो घटना है वो प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, इसी तरह से हमारा तीन काल होता है। तो हमें प्रश्न होता है ये तीन काल ही क्यों, कोई चौथा काल क्यों नहीं? फ्रेंड्स, हमें कहीं पुराणों में और शास्त्रों में सुना होगा त्रिकाल ज्ञानी, यानी कि त्रिकाल यानी कि तीन काल, यानी कि वर्तमान, भूतकाल और भविष्यकाल। ये बात श्रीमद् भगवद गीता में भी दोहराई है भगवान श्री कृष्ण ने।
इसीलिए काल सिर्फ मेनली हमारा तीन ही होता है और ये तीन काल होता है तो कई सारे प्रश्न पूछते हैं कि सर ये काल तो यानी कि टेंस तो ट्वेल्व टाइप के होते हैं। हाँ भाई, ट्वेल्व टाइप के होते हैं, लेकिन वो तीनों काल की चारा चारा अवस्थाएं हैं। वो कौन सी चार अवस्था है, किस अवस्था को किस तरह से हम दोहरा सकते हैं, ये हम आगे सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, एक काल उसकी चार अवस्था, तो कौन सी वो चार अवस्था है? तो तीनों काल की चारा चारा अवस्था है, यानी कि टोटल हमारे हुए ट्वेल्व टेंस, बारह काल। ये ट्वेल्व टेंस हम जब सुनते हैं ना तो I have got tense, tense got a tense, हमें बड़ा ही टेंस देता है, यानी कि टेंशन देता है। लेकिन फ्रेंड्स घबराने की कोई जरूरत नहीं है, मैं हूं ना आपके साथ। तो फ्रेंड्स ये बारह काल हम यूँ ही कैसे सीख सकते हैं और एक ही मिनट में आपको बारह काल यानी कि ट्वेल्व टेंस याद रखने का एग्जाम्पल भी मैं सिखा सकता हूं, लेकिन वो एग्जाम्पल हम हमारी आने वाली वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में हमारा ट्वेल्व टेंस क्या है, कौन-कौन सा टेंस है, यही बातें हम सिर्फ करेंगे। तो पहला टेंस यानी कि हम वर्तमान काल ले लेते हैं, तो वर्तमान काल यानी कि प्रेजेंट टेंस, तो प्रेजेंट टेंस की प्रथम अवस्था हुई सिंपल प्रेजेंट टेंस, और सिंपल यानी कि सादी अवस्था, और दूसरी अवस्था हमारी होती है कंटिन्यूस यानी कि चालू अवस्था, तो कंटिन्यू प्रेजेंट टेंस। और फ्रेंड्स हमारी तीसरी अवस्था होती है परफेक्ट प्रेजेंट टेंस, यानी कि जो परफेक्ट है वो क्रिया हमारी, एक्शन हमारी पूर्ण हो गई है। और फ्रेंड्स हमारी लास्ट और फोर्थ अवस्था है कंटिन्यू और परफेक्ट, यानी कि कंटिन्यू परफेक्ट प्रेजेंट टेंस, वो चारों अवस्था प्रेजेंट में आई, यानी कि simple present, continue present, perfect present और कंटिन्यू परफेक्ट प्रेजेंट, वो चार अवस्था प्रेजेंट टेंस की हुई। इसी तरह से पास्ट टेंस की भी चार अवस्था होती है, यानी कि एक बार मैं वही दोहरा देता हूं, simple past tense, continuous past tense, perfect past tense, continue perfect past tense, यानी कि चार और चार आठ, और लास्ट हमारा फ्यूचर टेंस है, यानी कि simple future tense, Continuous future tense, perfect future tense, continue perfect future tense. ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से हमारा ट्वेल्व टेंस होता है। तो ट्वेल्व टेंस ऐसे होता है और इसका एक एग्जाम्पल मैं आने वाले वीडियो में आपको जरूर दूंगा। लेकिन फ्रेंड्स इसमें हम पहले ये देखते हैं, एक एग्जाम्पल के जरिए देखते हैं। First of we have to learn one example on the screen. For example, I play cricket, simple present tense. I am playing cricket, that's the continue present tense. I have played cricket, I have played cricket, that's the perfect present tense. And last one is that I have been playing cricket since morning. I have been playing cricket since morning, यानी कि मॉर्निंग से अब तक मैं क्रिकेट खेलने की मेरी जो एक्शन है, क्रिया है, वो पूर्ण हो चुकी है, परफेक्ट हो चुकी है। लेकिन अभी भी मैं क्रिकेट खेल रहा हूं, यानी कि परफेक्ट कंटिन्यू, दोनों एक्शन मैच होती है। That's the our fourth stage, यानी कि चौथी अवस्था। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये चारों चार अवस्था ये है और इसी तरह से पास्ट टेंस में, इसी तरह से फ्यूचर टेंस में, और ए एग्जाम्पल इसमें भी आप लागू कर सकते हैं और इसके डीप में हम आने वाले वीडियो में देखेंगे। आशा रखता हूं फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। इसीलिए फ्रेंड्स आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और आने वाली वीडियो के लिए, उसके नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे। गुड बाय, जय हिंद।